आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS NEWSLIVE, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मर्शी। तो आइए नजर डालते हैं कुछ आज की हेडलाइंस पर। सावधान, गाड़ियों पर लाल नीली बत्ती और सायरन लगाकर अगर निकले सड़क पर तो अब घर आएगा चालान। करप्शन मामले में गिरफ्तार दो आईएएस अधिकारी के निलंबन पर असमंजस बरकरार। नियम दो दिन हिरासत में रहने वाला होता है निलंबित। हरियाणा के पूर्व मंत्री की बढ़ेगी मुश्किलें, दिल्ली हाईकोर्ट ने किया तलब, ट्रायल कोर्ट से मांगा रिकॉर्ड। आइए देखते हैं खबरों को विस्तार से। सावधान हो जाइए, गाड़ियों पर लाल नीली बत्ती और सायरन लगाकर अगर आप निकले सड़क पर तो अब घर पर आएगा आपका चालान। दरअसल हरियाणा के पुलिस महानिदेशक शत्रुजीत कपूर ने कहा कि अनाधिकृत रूप से लाल नीली बत्ती तथा सायरन का इस्तेमाल करने वाले लोगों के खिलाफ विशेष अभियान चलाते हुए उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि यदि किसी सरकारी वाहनों पर इसका अनाधिकृत तरीके से इस्तेमाल हो पाया गया तो उनके विभाग प्रमुखों को पत्र लिखते हुए नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने स्पष्ट किया कि कानून सभी के लिए समान है, कानून की नजर में कोई छोटा या बड़ा नहीं है। पुलिस महानिदेशक ने ट्रैफिक पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ आयोजित बैठक में कहा कि वाहनों पर अनाधिकृत तौर पर नीली तथा लाल बत्ती स्वीकार्य नहीं है। ऐसा करने वालों पर नियम अनुसार कार्रवाई करते हुए उनके चालान किए जाएंगे। उन्होंने आग्रह किया कि लोग अपने वाहनों पर इनका इस्तेमाल ना करें। अनाधिकृत रूप से सायरन का भी इस्तेमाल ना करने की हिदायत उन्होंने दी है। कपूर ने पुलिस अधिकारियों को अनाधिकृत तरीके से लाल नीली बत्ती तथा सायरन लगाने वाले सरकारी वाहनों की फोटो खींचकर उसका डेटाबेस तैयार करने के निर्देश दिए हैं। ऐसा करने वाले सरकारी वाहनों के बारे में उनके विभाग प्रमुखों को लिखा जाएगा। अनाधिकृत तरीके से इनका इस्तेमाल करने वाले निजी वाहन चालकों का ऑनलाइन चालान कर उनके घर भेजा जाएगा। इस कार्य हेतु टोल प्लाजा के अधिकारियों व कर्मचारियों के साथ तालमेल स्थापित करते हुए काम किया जाएगा। नजर डालते हैं अगली खबर पर। करप्शन मामले में गिरफ्तार दो आईएएस अधिकारी के निलंबन पर असमंजस बरकरार। नियम दो दिन हिरासत में रहने वाला होता है निलंबित। दरअसल भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो द्वारा भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तारी के बाद न्यायिक हिरासत में चल रहे हरियाणा के आईएएस अधिकारियों विजय सिंह दहिया और जयबीर सिंह आर्य के निलंबन को लेकर असमंजस बना हुआ है। नियमानुसार 48 घंटे की हिरासत में रहने वाला आईएएस अधिकारी स्वयं निलंबित हो जाता है, लेकिन प्रदेश सरकार की ओर से अभी इन तक अधिकारियों को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं की गई है। मुख्य सचिव की वेबसाइट पर जयबीर आर्य अब भी स्टेट वेयर हाउसिंग करप्शन के प्रबंधक निदेशक बने हुए हैं, तो विजय दहिया 28 जुलाई से नियुक्ति की प्रतीक्षा में है। हरियाणा कॉडर के 2001 बैच के आईएएस अधिकारी विजय सिंह दहिया को अप्रैल में दर्ज किए गए भ्रष्टाचार के मामले में विगत 10 अक्टूबर को गिरफ्तार किया गया था। पंचकुला की सीजीए अदालत में उन्हें 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा हुआ है। नजर डालते हैं अगली खबर पर। हरियाणा के पूर्व मंत्री की बढ़ेगी मुश्किलें, दिल्ली हाई कोर्ट ने किया तलब, ट्रायल कोर्ट से मांगा रिकॉर्ड। दरअसल दिल्ली उच्च न्यायालय ने अनुराधा शर्मा को आत्महत्या के लिए उकसाने से संबंधित गोपाल कांडा के मामले में ट्रायल कोर्ट के रिकॉर्ड को मांगा है, जिनकी अगस्त 2012 में उनकी बेटी की आत्महत्या के छह महीने बाद मृत्यु हो गई थी। यह आदेश अतिरिक्त लोक अभियोजक अमित साहनी के माध्यम से द्वारा राज्य दायर एक आवेदन पर पारित किया गया था। राज्य ने अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश के फैसले को चुनौती दी थी, जिसने हरियाणा के पूर्व मंत्री गोपाल कांडा और उनकी सहयोगी अरुणा चड्ढा को समन करने वाले रजिस्ट्रेड अदालत के आदेश को रद्द कर दिया था। पुलिस ने मामले में क्लोजर रिपोर्ट दायर की थी, जिसे मजिस्ट्रेट अदालत ने खारिज कर दिया और आईपीसी की धारा 306 और धारा 34 का संज्ञान लिया और आरोपियों को तलब किया। इससे पहले यह मामला अगस्त 2023 में न्यायमूर्ति डेकी शर्मा के सम-, समक्ष आया था, जिन्होंने मामले को 30/10/2023 को सुनवाई के लिए पोस्ट किया था। अतिरिक्त लोक अभियोजक अमित साहनी ने ट्रायल कोर्ट रिकॉर्ड को तलब करने के लिए राज्य की ओर से एक आवेदन दायर किया है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल में देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारे चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त हो चुका है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखेंगे देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।